तालिबान को पसंद नहीं आई पीएम मोदी की आतंक की सत्ता वाली बात, कहा भारत जल्द ही देखेगा हमारी क्षमता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आतंक और सत्ता पर बात की तो तालिबान को मिर्ची लग गई। तालिबान को लगा जैसे पीएम मोदी ने उसे ही निशाना बनाया है। अब तालिबान ने इसका जवाब दिया है। उसके, उसने दावा किया है कि भारत जल्द ही उसकी सरकार चलाने की क्षमता देखेगा। आतंक की सत्ता स्थायी नहीं रहती। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ये शब्द बंदूक के दम पर अफगानिस्तान की सत्ता हथियाने वाले तालिबान को चुभ गए हैं। तालिबान ने इन शब्दों को चुनौती के रूप में लेते हुए दावा किया है कि वो सफल रहेगा। आतंकी संगठन के प्रमुख नेता शहाबुद्दीन दिलवार ने पीएम मोदी के बयान पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा है कि भारत जल्द ही देखेगा कि तालिबान देश को ठीक तरीके से कैसे चला सकता है। बता दें, पीएम नरेंद्र मोदी ने सोमनाथ मंदिर से जुड़े कई विकास कार्यों का उद्घाटन करते हुए तालिबान का जिक्र किए बिना यह बात कही थी। डॉन में छपी खबर के अनुसार तालिबान नेता ने रेडियो पाकिस्तान को दिए इंटरव्यू में कहा कि भारत को जल्द ही हमारी देश चलाने की क्षमता का पता चल जाएगा। साथ ही उन्होंने भारत को अफगानिस्तान के आंतरिक मामले में दखल न देने की चेतावनी भी दी है। शहाबुद्दीन दिलावर ने पाकिस्तान को दोस्ताना देश बताते हुए 30 लाख से अधिक अफगानियों को शरण देने के लिए धन्यवाद दिया है। उन्होंने कहा है कि तालिबान हर देश के साथ शांतिपूर्ण और साझा सम्मान का रिश्ता चाहता है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि भगवान सोमनाथ का मंदिर आज भारत ही नहीं पूरे विश्व के लिए एक विश्वास है। जो तोड़ने वाली शक्तियां हैं, जो आतंक के बलबूते सामर्थ्य खड़ा करने वाली सोच है, वह किसी कालखंड में कुछ समय के लिए भले ही हावी हो जाए, लेकिन उसका अस्तित्व कभी अस्थायी नहीं होता है। वह ज्यादा दिनों तक मानवता को दबाकर नहीं रख सकती। पीएम के इस बयान को अफगानिस्तान से जोड़कर देखा गया था। उधर तालिबान के प्रवक्ता ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने पाकिस्तान को अपना दूसरा घर बताया है। पाकिस्तानी न्यूज चैनल एआरवाई न्यूज को दिए इंटरव्यू में तालिबानी प्रवक्ता मुजाहिद ने कहा है कि पाकिस्तान के साथ अफगानिस्तान की सीमाएं लगती है। जब धर्म की बात आती है तो हम पारंपरिक रूप से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। दोनों देशों के लोग आपस में घुले मिले हुए हैं, इसीलिए हम पाकिस्तान के साथ अपने रिश्ते पहले से ज्यादा मजबूत करना चाहते हैं।